नमस्कार दोस्तों, आज मैं लेके आया हूं दस हजार रुपए के अंदर मिलने वाले दो स्मार्टफोन, जिसमें पहला स्मार्टफोन infinix Hot 11 2022 और दूसरा redmi 9 active। तो इन दोनों स्मार्टफोन की अनबॉक्सिंग और कंपैरिजन करेंगे एक साथ और देखेंगे कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए सबसे बेस्ट। फर्स्ट ऑफ ऑल दोनों स्मार्टफोन का प्राइस जान लेते हैं। तो infinix Hot 11 2022 जब ये लॉन्च हुआ था तब इसकी प्राइस थी eight thousand nine hundred ninety nine rupees, लेकिन अभी इसकी प्राइस हो गई है ऊपर पूरे हजार रुपये। अब ये आपको मिलेगा nine thousand nine hundred ninety nine rupees में। वहीं redmi 9 active आपको मिलता है nine thousand four hundred ninety nine rupees में। बॉक्स पैकिंग को देखें तो redmi 9 active में आपको मोबाइल का डिजाइन बॉक्स में देखने को मिल जाता है और दोनों बॉक्स के बैक साइड में हेडलाइन फीचर्स दिए गए हैं, जिन्हें मैं आपको आगे बताता रहूंगा। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम तो सब्सक्राइब जरूर कर दें, क्योंकि ऐसी वीडियोस आपके लिए मैं यहाँ पर रेगुलर लाता रहता हूँ। दोनों स्मार्टफोन के बॉक्स को हमने ओपन कर दिया है। अब हम देखते हैं बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या दिया गया है। शुरुआत करेंगे infinix Hot 11 2022 से। सबसे ऊपर आपको नजर आता है स्मार्टफोन, जिसे फिलहाल साइड रखते हैं और अंदर देखें तो यहां पर आपको एक चार्जर अडेप्टर मिल जाता है व्हाइट कलर का। देखते हैं ये कितना वॉट का है, तो 10 वॉट का नॉर्मल चार्जर है, जिसमें आउटपुट रेटिंग 5 वोल्ट 2 एम्पियर की आपको मिलती है। इसके बाद आपको एक व्हाइट कलर की टाइप सी यूएसबी केबल इसमें दी गई है। केबल की लेंथ और क्वालिटी मुझे काफी अच्छी लगी और अंदर आपको एक डॉलर मिल जाता है, कूपन टाइप का है। इसके अलावा quick start guide, user manual, SIM ejector pin, warranty card और फोन की सेफ्टी के लिए आपको फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का कवर दिया गया है, काफी अच्छी क्वालिटी का। और अब आते हैं redmi 9 active पर। तो सबसे ऊपर आपको नजर आएगा स्मार्टफोन, इसे भी फिलहाल साइड रखें तो अंदर आपको एक मिनी बॉक्स जिसके बैक साइड में सिम इजेक्टर पिन, अंदर quick start guide, user manual, cover आपको यहां पर नहीं दिया गया है। अंदर ब्लैक कलर का आपको एक चार्जर अडेप्टर मिलता है। ये 10 वोल्ट का है, 5 वोल्ट 2 एम्पियर की आउटपुट रेटिंग आपको इस चार्जर से भी मिलती है। इसके बाद इसमें भी आपको एक ब्लैक कलर की नॉर्मल माइक्रो यूएसबी केबल दी गई है। केबल की लेंथ और क्वालिटी ठीक ठाक है, लेकिन टाइप सी होती तो और भी बढ़िया होता। और ये रहे दोनों स्मार्टफोन। infinix Hot 11 को देखें तो इसका रैपर हम यहां से रिमूव कर लेते हैं। तो ये रहा इसका फ्रंट लुक और redmi 9 active दोनों को एक साथ लें तो यहाँ पर साइज में थोड़ा सा बड़ा है infinix Hot 11। दोनों में देखें तो आपको ड्रॉप नॉच Display मिलती है redmi 9 active में और पंच होल Display दी गई है Hot 11 में। इसके अलावा इन हैंड फील दोनों स्मार्टफोन बिल्कुल सेम वेट के लग रहे हैं और हाथ में काफी कंफर्टेबल आपको दोनों स्मार्टफोन फील होंगे। लेकिन थोड़ा टाइट अगर हम पकड़े तो थोड़ा सा अलग आपको फील होगा, क्योंकि आपको यहाँ पर जो कॉर्नर है बिल्कुल फ्लैट दिया गया है, जबकि यहाँ पर आपको कर्व भी मिलता है। दोनों स्मार्टफोन के बैक पैनल को देखें तो प्लास्टिक बॉडी मिलती है दोनों स्मार्टफोन के बैक साइड में, लेकिन डिफरेंट बैक पैनल आपको नजर आएंगे। infinix Hot 11 2022 में आपको ग्लोसी फिनिश के साथ मिलता है बैक पैनल, जिस पर लाइट रिफ्लेक्शन भी काफी कमाल का आपको देखने को मिल जाता है। नीचे इन्फिनिक्स की ब्रांडिंग की गई है।
और यहाँ पर आपको दो बड़े बड़े लेंस नजर आ रहे होंगे जिसमें है दो कैमरा और पहला कैमरा है 13 मेगापिक्सल का, दूसरा है 2 मेगापिक्सल का एक micro sensor camera with LED flash light. Fingerprint sensor आपको नजर नहीं आ रहा होगा क्योंकि इसमें आपको side mounted rear fingerprint sensor दिया गया है। जहां पावर ऑन की है वहीं पर फिंगरप्रिंट सेंसर भी आपको मिल जाता है, जस्ट ऊपर वॉल्यूम रॉकर्स। वहीं redmi 9 active का बैक पैनल देखें तो यहां पर आपको नॉर्मल सी ये लाइनें देखने को मिलती है, तिरछी तिरछी, इन पर हल्के हल्के रेजेस हैं जिन पर स्क्रैचेस नहीं आते हैं। फिंगरप्रिंट सेंसर आपको यहां पर दिया गया है। कैमरा सेटअप पे नजर डालें तो डुअल कैमरा आपको इस पर मिलेंगे जिसमें मेन कैमरा है 13 मेगापिक्सल का और 2 मेगापिक्सल का depth sensor camera with LED flash light. Front में आपको यहां पर 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है और इन्फिनिक्स में आपको पंच होल के अंदर 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। दोनों मोबाइल के राइट साइड में आपको power on key plus volume rockers, ऊपर की साइड आपको दोनों स्मार्टफोन दे रहे हैं 3.5 mm का ऑडियो जैक, लेफ्ट साइड में सिम ट्रे और बॉटम में आपको प्राइमरी माइक, चार्जिंग जैक और स्पीकर ग्रिल दिया गया है। दोनों स्मार्टफोन की हाइट को देखें तो इन्फिनिक्स में आपको 166.7 मिलीमीटर की हाइट मिलती है, वहीं 164.9 मिलीमीटर की हाइट आपको रेडमी में दी गई है। थिकनेस देखते हैं तो यहाँ पर 9.05 मिलीमीटर की आपको मिलती है इन्फिनिक्स में और 9 mm की थिकनेस दी गई है redmi 9 active में। दोनों का वेट बिल्कुल सेम है 195 ग्राम और दोनों के अंदर 5000 mAh की बैटरी लगी हुई मिल जाती है। और अब हमने दोनों स्मार्टफोन को कर दिया है बूट। सबसे पहले इनकी जो ब्राइटनेस है इन्हें हम फुल कर देते हैं ताकि Display और अच्छे से हमें देखने को मिल जाए। तो दोनों ही स्मार्टफोन को करीब से आपको दिखाते हैं तो दोनों में आपको काफी ब्राइट और कलरफुल Display नजर आएगी। 550 निट्स की ब्राइटनेस आपको इन्फिनिक्स में और 400 निट्स की ब्राइटनेस आपको redmi 9 active में मिलती है, यानी कि ज्यादा ब्राइट Display आपको इन्फिनिक्स की देखने को मिलती है। 60 हर्ट्ज का दोनों में आपको रिफ्रेश रेट मिलता है और यूजर इंटरफेस भी आपको दोनों का डिफरेंट नजर आएगा। infinix Hot 11 में स्क्रॉल अप करने पर यहाँ सारे के सारे एप्लीकेशन और redmi 9 active में आपको होम स्क्रीन में राइट साइड में स्क्रॉल करने पर सारे के सारे एप्लीकेशन नजर आते हैं। फ्री इंस्टॉल ऐप दोनों में आपको दी गई है, हालांकि आप इन्हें इंस्टॉल कर सकते हैं। दोनों स्मार्टफोन के एज और बेजल्स को देखें तो यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन में कॉर्नर से काफी थिक बेजल्स, लेकिन नीचे से थोड़े से ज्यादा बेजल्स आपको नजर आएंगे और redmi 9 active में तो कुछ ज्यादा ही बेजल्स आपको नीचे से ऊपर की ओर देखने को मिलते हैं। इसके अलावा बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के Display साइज की, तो 6.7 inch की आपको full H D plus I P S L C D मिलती है Hot 11 में। redmi 9 active में आपको 6.53 inch की H D plus I P S L C D दी गई है। दोनों का aspect ratio twenty to nine, screen resolution ten eighty into two thousand four hundred pixel का इन्फिनिक्स में और seven twenty into sixteen hundred pixel का redmi 9 active में दिया गया। पिक्सल डेंसिटी 393 ppi की आपको इन्फिनिक्स में और redmi 9 active में 269 ppi की दी गई है। चलिए अब दोनों स्मार्टफोन की सेटिंग को देख लेते हैं। तो शुरुआत हम करेंगे इन्फिनिक्स से। तो इसकी सेटिंग को जैसे आप ओपन करोगे तो अंदर का जो इंटरफेस है वो कुछ इस तरह का आपको नजर आएगा। दोस्तों वैसे तो आपको इन्फिनिक्स के सभी स्मार्टफोन में सबसे ऊपर my phone का ऑप्शन मिलता है, जिसके अंदर सारे फोन के अबाउट सेक्शन को दिया गया होता है, लेकिन अभी यहाँ पर चेंज कर दिया है Hot 11 2022 में। इसमें आपको स्क्रॉल करना पड़ेगा और सबसे नीचे अबाउट फोन सेक्शन नजर आएगा। यहाँ आपको मिलेगी सारे के सारे फोन के बारे में इंफॉर्मेशन। XOS आपको इसमें मिलता है, जिसका वर्जन है डॉल्फिन 10.0 लाइट और four GB RAM L P D D R four X की, 64 GB का internal storage, eMMC 5.1 का स्टोरेज टाइप और एक्सपेंडेबल मेमोरी 1 टेराबाइट तक आप इसमें बढ़ा सकते हैं। कैमरा डिटेल्स यहाँ पर दी गई है। और बात करें इसके प्रोसेसर की तो 1.8 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर आपको इसमें दिया गया है और चिपसेट आपको इसमें UniSoc T610 का मिलता है। 5000 mAh battery, Android version 11, 12 nm का फैब्रिकेशन भी आपको इसमें दिया गया है। और अब Redmi 9 Activ की सेटिंग को ओपन कर लेते हैं। तो इसकी सेटिंग को ओपन करते ही कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने खुलता है, जिसमें सबसे ऊपर आपको अबाउट फोन सेक्शन मिल जाता है। MIUI आपको इसमें मिलता है, जिसका वर्जन है 12.0.12। स्टोरेज से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आपको स्टोरेज मीटर के अंदर मिल जाती है और इसमें आपको एंड्रॉइड वर्जन 10Q दिया गया है और एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच लेवल आपको इसमें 1/7/2021 का, काफी ओल्ड ये स्मार्टफोन है। ऑल स्पेसिफिकेशन को ओपन करें तो इसमें भी आपको फोर जीबी की रैम मिलती है, RAM type L P D D R four X, two point three gigahertz का ऑक्टा कोर प्रोसेसर और चिपसेट मीडियाटेक हीलियो G35 का आपको इसमें दिया गया है। 12 nm का फैब्रिकेशन आपको इसमें भी मिल जाता है। एक्सपेंडेबल मेमोरी 512 GB तक आप इसमें बढ़ा सकते हैं। स्टोरेज टाइप eMMC 5.1 का आपको इसमें भी दिया गया है। दोनों स्मार्टफोन के रियर कैमरा को हमने नॉर्मल मोड में ऑन कर दिया है, तो कैमरा क्लैरिटी मुझे ज्यादा बेस्ट लग रही है redmi 9 active की। ज्यादा ब्राइट और कलरफुल कैमरा आपको redmi 9 activ का मिलता है। Hot 11 में ये देखिए यहाँ पर बहुत ही मंदा सा लग रहा है इसका कैमरा, उतना खास मुझे नहीं लगा। जैसे इन्फिनिक्स के कैमरा होते हैं वैसा फीलिंग इस कैमरा से नहीं मिल रहा है हमें। और कैमरा का जो इंटरफेस है वो यहाँ पर चेंज किया हुआ है। जूमिंग देख लेते हैं दोस्तों, इससे आप ओनली 4x तक ही जूम कर पाओगे। जूम क्वालिटी आपको ठीक ठाक मिल जाती है। वहीं हम redmi 9 active से देखें तो यहाँ भी हम जूम कर सकते हैं पूरा का पूरा 10 गुना आप इससे जूम कर सकते हैं। ये हमने यहाँ पर 10x zoom कर दिया और 10x zoom clarity भी आपको काफी अच्छी मिल जाती है। और ये है दोनों स्मार्टफोन के फ्रंट सेल्फी कैमरा। 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा आपको इन्फिनिक्स में और 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा Redmi 9 में मिलता है। लेकिन जो सेल्फी कैमरा में क्लैरिटी है वो मुझे इन्फिनिक्स की ज्यादा बेस्ट लग रही है। यहाँ पर आप करीब से भी देखिए, यहाँ थोड़ी वाइटनेस ज्यादा लग रही है, जबकि यहाँ पर आपको कलर बिल्कुल एक्चुअल लग रहे हैं जो इन्फिनिक्स का फ्रंट सेल्फी कैमरा है। इसके अलावा इन्फिनिक्स के फ्रंट सेल्फी कैमरा से आप 4x तक जूम भी कर सकते हैं। ये हमने यहाँ पर 4x zoom कर दिया और जूम क्लैरिटी आपको ठीक ठाक मिल जाती है, जो आप redmi 9 activ से नहीं कर सकते। तो फ्रेंड्स ये थे साढ़े नौ से दस हजार रुपए के अंदर मिलने वाले दो बेहतरीन स्मार्टफोन। अब बात आती है हमें कौन सा स्मार्टफोन परचेज करना चाहिए। तो दोस्तों redmi 9 active काफी टाइम से चला आ रहा है ये स्मार्टफोन, मुझे इतना खास नहीं लगा। इसकी प्राइस लगभग नौ हज़ार रुपये तक ही रहनी चाहिए थी, ये साढ़े नौ हज़ार रुपये में आपको थोड़ा ओवर प्राइस हो जाएगा। दोस्तों अगर नौ हज़ार रुपये के अंदर मिलता है तो इसे आप परचेज कर सकते हैं। वहीं बात करें infinix Hot 11 2022 की, तो इसमें आपको full H D plus display मिल जाती है, नया चिपसेट दिया गया है यूनिसोक का, साथ में आपको बैटरी 5000 mAh की मिल जाती है, कैमरा क्लैरिटी ठीक ठाक आपको दी गई है, side mounted rear fingerprint sensor आपको इसमें मिल जाता है। तो ये प्राइस जो शुरुआत में लॉन्च हुआ था नौ हज़ार रुपये के अंदर, तब ये बिल्कुल ए वन स्मार्टफोन था, लेकिन दस हज़ार रुपये का कर दिया, बेफालतू में यहाँ पर हज़ार रुपये ऊपर कर दिया है। तो दोस्तों अगर ये साढ़े नौ या नौ हज़ार रुपये के आसपास आता है तब आप इसे परचेज कर सकते हो, अदरवाइज दस हज़ार रुपये खर्च करने की कोई जरूरत नहीं है, स्किप कर दीजिए। आपके सामने कई अदर ब्रांड्स हैं इससे बेटर। तो दोस्तों आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपके जरूर कुछ काम आएगी, जिससे आपको मोबाइल परचेज करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में अगली अनबॉक्सिंग के साथ, तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।